मारनिय परधानमंत्री जी के नेतरत्व में आज Cabinet Committee on Economic Affairs और Cabinet की बैठक हुई जैसा आपको पता है कि भारती एतिहास और संस्कृति में जन्जातियों का विशेश्थान और उनके योगदान को सम्मानित करने के लिए और आने वाली पीडियों को इस सांस्कृतिक विरासत और राष्टिय गौरव के सरक्षन के लिए प्रेरित करने के उदेश्य से पंदरा नमंबर को जन्जातिय गौरव दिवस घोशित करने का निरने लिया गया है भारत के सुतंतरता संग्राम में वी जन्जातियों का बहुत महत्पून योगदान रहा पंदरा नमंबर को भगवान विरसा मुंडा जी की जियनती है जो अंग्रेश साशन के विरुद संगर्ष करने वाले एक महान सुतंतरता सेनानी है और समाज सुधारक रहे जिनको जन्जातियों समुदाओं एवन देशफर के शरद्धा पुर्वक समरन किया जाता है और देशफर में जिस मान समान जिस शरद्धा के साथ उनको याद किया जाता है उस भावना और इनके अजादी की लड़ाई में योगदान को देखते हुए भी 15 नमबर को जन्जातियों गौरव दिवस घोशित करने का निरने लिया गया है भारत सरकार 15 नमबर से 22 नमबर तक जन्जातियों समिदाविके गौरव शाली इतिहास उनकी उपलब्धियों संस्कृति और अजादी की लड़ाई में उनकी योगदान की महत्ता पर एक सप्ता पूरा 15 से 22 नमबर तक एक सप्ता कारेकरम आयूजित करने जा रही है जैसे आपको ग्यात है अजादी कामरित मोहत्सव यह हम मना रहे हैं और आइकॉनिक वीक जो होगा यह आइकॉनिक वीक 15 से 22 नमबर का जन्जातिय गौरव दिवस जो हमने 15 नमबर को घोशित किया है उससे एक हफ्ते तक यह चलने वाला है कि उनके गौरव शाली इतिहाद सुपलब्दियों संस्कृति के बारे में होगा दूसरा निरने सांसेदों से जुड़ा हुआ है कोई कोविट 19 के समय एक निरने किया गया था कि दो वर्ष के लिए 20, 21 और 21, 22 तक जहां तक MPLAD की स्कीम को मंत्री मंडल द्वारा तैक किया गया था कि उसके पैसे का उपयोग जो है धन का उपयोग कोविट की लड़ाई के लिए किया जाएगा और सभी सांसेदों ने आगे बढ़ चरकर कोविट की लड़ाई के प्रति अपना योगदान देने के लिए सहमती भी व्यक्त की थी और आज मुझे आप सब के बीच में बताते हुए प्रसंता भी है कि आर्थिक सिद्धी में सुधार को देखते हुए जिस तरह से एकनॉमिक रिकवरी भी हुई है और अलगलग सेक्टर्स में हमने बड़ातरी भी देखी है दोहजार एक्किस बाइस की शेश अवधी के लिए MP-LAD की स्कीम को कार्यानमित करने का निर्णे किया गया है इससे प्रतेक MP को सभी सांसद जो अभी है उनको दो-दो क्रोड़ पे की किष्ट अवांटित की जाएगी जो 2021-22 की है लेकिन जो बाकी के तीन वर्ष रहते हैं 2022-23 से लेकर 25-26 तक उस समय के लिए पांच-पांच क्रोड़ पे की पूरी किष्ट मानिनियत सांसदों को अपने क्षेतर के विकास के लिए दी जाएगी तो Member of Parliament Local Area Development Fund विल बी मेड अवेलेबल फ्रम दिस यर ओनवर्ड तू क्रोड़ फॉर दिस फानैंशेल यर विल बी मेड अवेलेबल इसके ओपर 2021-22 में 1584 क्रोड़ पे का वेय होगा और 2022-23 से लेकर 25-26 तक 15,833 क्रोड़ पे इसके ओपर खर्च होंगे इस प्रकार कुल 17,417 क्रोड़ पे का वेय MP लैड पर खर्च होगा और यह सबी मानने सांचितों को उपलब धिकरवाया जाएगा तीन और महत्वपूर्ण निर्णे में आप सब के सामने रखने जा रहा हूँ कि आर्थिक मामलों की जो मंत्री मंत्लिय समिती है उसकी अध्यक्षता करते हैं मानने परधान मंत्री जी के नेत्रतब में यह तै किया गया है कि भारतिय कपास आयोग को CCI को, Cotton Corporation of India को 17,408 क्रोड़ पे की Committed Price Support को मंजूरी दी गई है और यह इसलिए है क्योंकि कपास के क्षेतर में लगबग 60,00,000 किसान सीधे तोर पर जुड़े हुए हैं और जो पिछले दो वर्ष थे COVID के समय जहां एक और कपास का मूल्यक कम था बजार में वहां परे बहुत महत्पूर्ण हो गया था कि सरकार की intervention भी हो और आपको ग्यात होगा MSP के दाम तो तै होते थे लेकिन पूर्व की सरकारों में खरीद नहीं होती थी नरेंदर मोदी जी की सरकार आने के बाद इसमें खरीद की गई और Cotton Corporation of India ने इसमें अपनी बड़ी भूमी का निभाई अगर मैं कहूं 2019 कुल annual production जो है annual production जो है 350 लाग से 360 लाग बेल का उत्वादन होता है 2019-20 में 123 लाग बेल की खरीदारी किवल Cotton Corporation of India और इसके जो आगे ऑथराइज ऐसी एजन्सीजें उनके द्वारा की गई और 2020-21 में 100 लाग बेल की खरीदारी की गई तो आपदा के समय भी किसानों की मदद करने के लिए MSP तो घोशित किया खरीदारी करने का काम भी भारत सरकार के मंतरालियों के द्वारा हुआ और कपास किसानों के हितों की रक्षा करने का काम भी मोदी सरकार ने इस तरह से किया है इससे प्रमुकता 11 राजियों को और उनके किसानों को इसका लाब मिलेगा लगबग 58 लाग किसान इससे सीधे तोर पर जुड़े हुए हैं और 4 क्रोड से जादा मजदूर इससे जुड़े होते हैं तो ये अपने आप में बहुत बड़ी राहत भी है, मदद भी है और इस साल तो आपने देखा हो कपास के दाम भी बड़े हैं तो उस तरह से शायद जो पिछले दो वर्षों में मदद की गए उसका एक लाप देश के किसानों को और इससे संबंदित 4 से 5 क्रोड लोगों की हितों की रक्षा करने के लिए भी किया जाएगा और गुनवत्तापूर्व के पास की खेती में भारत को आत्मने पर होने का एक अफसर भी मिलेगा और इस समर्थन मुले की मदद से दूसरा जूट का ख्षेतर है जूट के लिए भी वर्ष 2021-22 के लिए लेकिन जूट का जो इयर गिना जाता है वो जूलाई से जून तक का होता है तो इसमें एक जूलाई 2021 से 30 जून 2022 तक के लिए पैकेजिंग में जूट के अनिवारिय उप्यों के लिए आरक्षन मानदंडों को मंजूरी दी गई है यह हर साल दी जाती है और इस वर्ष भी जूट वर्ष 2021 के लिए अनमोधित अनिवारिय पैकेजिंग मानदंड खाद्यानों के लिए फूट ग्रेंज के लिए 100% आरक्षन होगा और 20% चीनी को अनिवारे रूप से जूट की बोरियों में पैक करने का प्रावधान करने का निरने किया गया है वर्ष भान प्रस्ताब में आरक्षन मानदंड भारत में कच्चे जूट और जूट पैकेजिंग समगरी के घ्रेली हितों की रक्षा करेंगे जिसमें आत्म निर्बर भारत की अवधारना को बल मिलेगा जूट पैकेजिंग में जूट पैकेजिंग समगरी में पैकेजिंग के लिए आरक्षन द्वारा देश में उत्पादित कच्चे जूट का लगभग 66.57 प्रतिशत में खपत होता है और इस प्रावधान को लागव करके सरकार जूट मिलों को सहायक एकाईकियों को और इनमें काम करने वाले लगभग 4 लाख श्रमिकों को राहत परदान करेगी और वहीं पर 40 लाख किसान परिवारिकों की अजीविका को भी संबल मिलेगा भारत सरकार प्रतिवर्ष 8000 क्रोड पे की जूट सैकिंग बैक्स की खरीदारी करती है इससे भी सीधे तोर पर जूट फार्मर्स और जूट वर्कर्स को लाब मिलता है